Welcome to all, स्वागत आप सभी का rs sir YouTube channel पर। और हम आ चुके हैं अभी लाइव। जय हिंद, नमस्ते, वेलकम, गुड मॉर्निंग। कैसी है मेरी आर्मी? पूरी एनर्जी और पूरे जोश के साथ आज लेक्चर नंबर 60 बिना किसी छुट्टी के, बिना किसी लीव के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे रेगुलरिटी 60 क्लास आपकी स्क्रीन पर है। अर्जुन बैच धमाकेदार आपकी एंट्री, अर्जुन बैच का ये लेक्चर नंबर आपका 60। एक भी छुट्टी नहीं किया गया है मेरे शेर। संडे की बात नहीं कर रहा हूं, वर्किंग डे की बात कर रहा हूं। लेक्चर नंबर 60 अर्जुन बैच की शुरुआत जब से की है तब से लेके अब तक एक एग्जाम्पल सेट करके देंगे आपको, और ये एग्जाम्पल आपको अपने आप के साथ में भी सेट करना है, ठीक है। यहाँ पे बात करेंगे Electro-Magnetic Wave का सेकंड पार्ट, और आज पूरा Electro-Magnetic Wave छील डालेंगे कंप्लीट, यानी एंड गेम होगा Electro-Magnetic Wave का। तो जरा ध्यान दीजिए, अगर मैं यहाँ पे बात करता हूं पार्ट 2 में कंप्लीट करेंगे, 10 बजे आपका क्लास का टाइमिंग है। जो मेरे शेर एक बार क्लास में पहुंच चुके हैं वो एक बार बेटा कमेंट में जय हिंद लिख दें, कमेंट में नमस्ते गुरुजी, जय हिंद, गुड मॉर्निंग सभी बच्चे, ठीक है। एक बार गुड मॉर्निंग कर दें बेटा, ठीक है। यस सर, ऐप नहीं चल रहा। हाँ बेटा, ऐप के डीएनएस में कुछ मेजर अपडेट जा रहे हैं, तो उनमें थोड़ा सा टाइम, जो उम्मीद थी हमारी कि कल शाम तक वो चीज़ें रेक्टिफाई होगी, लेकिन अभी भी नहीं हो पाई है, तो थोड़ा वेट करना पड़ेगा आपको। जिन भी लगभग 4 से 5% बच्चों को प्रॉब्लम है, थोड़ा पेशेंस रखें। डीएनएस में मेजर चेंजेज हैं। अब आप चेंजेज का मतलब समझ रहे हो कि हमारी प्लानिंग जो एक महीने बाद में होता है उसका प्लानिंग हम आज कर रहे होते हैं, तो वो चीज़ जरूरी है। तो डीएनएस में कुछ चीज़ें अपडेट हो रहा है, चल रहा है, तो उस वजह से थोड़ा सा टाइम लग गया। तो हो सकता है आज शाम तक आपका वो चीज़ें प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाए, तो थोड़ा पेशेंस रखें, थोड़ा सा पेशेंस रखें और अपनी प्रॉब्लम आपकी सॉर्ट आउट कर दी जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करें आज की क्लास को पूरी एनर्जी के साथ में, पूरे जोश के साथ में। जय हिंद कमेंट कर दें बेटा, ठीक है। यस सर, चलो देखिए, देखिए मेरे शेरों, देखिए, ध्यान दीजिए, ये जो आपकी क्लास है, इस क्लास के complete notes, complete practice, test series, SSC-GD का टेस्ट सीरीज, एनडीए क्रैश कोर्स आपका चल रहा है, टॉपिक वाइज प्रैक्टिस या टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज आपका चल रहा है और ऑल इंडिया Live Test, ये सारी चीजें अवेलेबल होती है आपके My Rising India Application पे। और इसका एक बेसिक इनरोलमेंट कॉस्ट होता है 499। आप इसको इंस्टॉल करिए, अर्जुन बैच में इनरोल करिए। इस दौरान अगर आपको कोई भी टेक्निकल इश्यू आता है, कोई इन्फॉर्मेशन आपके पास नहीं अवेलेबल होती है, तो आप हमारी टेक्निकल टीम से बात कर सकते हैं। और मेरे से बात करने के लिए एक पर्टिकुलर नंबर आपका डिसाइड कर दिया है टीम ने, क्योंकि आपके कॉल बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, तो टीम ने अपना टाइम बढ़ा दिया और मुझे केवल एक सिंगल नंबर दे दिया, बोला दिन भर आपके पास यही नंबर अवेलेबल रहेगा। लेकिन टाइम देखिए क्या रहेगा, 11 से 5। इस नंबर पे ही मुझे आप बात करें बेटा, और 11 से 5 बात करें। अगर आपका कोई इश्यू है आप मेरे साथ डिस्कस करें, लेकिन रिक्वेस्ट आपसे हाथ जोड़ के यही है कि कोई फैसिलिटी दी जाए बेटा, उसको सही से यूटिलाइज करना, उसका मिसयूज मत करना। रात को 10:30 बजे 11 बजे कॉल करना, सुबह 5 बजे कॉल करना, ठीक है बेटा, ऐसा मत किया करें। आपको जो ऑफिशियल टाइम दिया गया उस पर आप कॉल करेंगे तो हम आपको बेटर रिस्पॉन्स कर पाएंगे, आपकी प्रॉब्लम को सुन पाएंगे, आपको रिप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। तो 11 से 5 और ये आपका नंबर, यही नंबर पे मुझे आप कॉल करें। आगे बढ़ता हूं बेटा, ये हमारा Telegram चैनल है बेटा, TEAM R.S SIR, जहां पर आपको AIRFORCE NAVY NDA के लिए क्लासेज के अपडेट, लिंक्स, इंफॉर्मेशन, एप्लीकेशन की इंफॉर्मेशन सारी आपको इसी चैनल पे, Telegram चैनल पे आपको मिलती है। तो बेटा इसको जरूर से ज्वाइन करके रखिएगा ताकि कोई भी क्लास आपकी मिस नहीं हो, ठीक है। <laughs> चलो आगे बढ़ते हैं और आज Electromagnetic Wave का एंड गेम, लेकिन पहले एक एग्रीमेंट मेरी आर्मी की ओर से आ जाए, पहले एक एग्रीमेंट मेरी आर्मी की ओर से आ जाए। और वो एग्रीमेंट क्या है कि सर कल वाला क्लियर है तो आज गर्दा उड़ा दो आगे का, क्योंकि आज मैं आपको स्पेक्ट्रम सिखाऊंगा और स्पेक्ट्रम में गर्दा उड़ाएंगे। तैयार हो जाओ मेरे शेर, लेकिन पहले एग्रीमेंट, कल वाली चीजें क्लियर हैं, आगे हम कंटिन्यू करने जा रहे हैं। ये आपका Electromagnetic Wave और लास्ट डे हमने जहां पे क्लास को रोका था वो था स्पेक्ट्रम। तो पहले तो मुझे सभी बच्चे इस बात से, इस बात से रूबरू कराएंगे कि स्पेक्ट्रम का कॉन्सेप्ट समझ में आता है क्या आपको? स्पेक्ट्रम का कॉन्सेप्ट, स्पेक्ट्रम मैंने कल आपको बताया था कि स्पेक्ट्रम एक्चुअल में वर्क कैसे करता है, काम कैसे करता है, ये बात बताइए। आपके रोल नंबर अल्फाबेट के हिसाब से डिसाइड होते हैं ना, रोल नंबर 1 2 3 है ना। नहीं सर रोल नंबर से नहीं, अल्फाबेट से नहीं बैठेंगे, हैं वो, वो चक्कर पड़ जाता है डिस्टेंस वाला, है जी, आपका नंबर कहीं पीछे, आपका नंबर कहीं आगे। सर जी हाइट के बेसिस पे बिठा दो, हाइट के बेसिस पे छोटा बड़ा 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 बड़ा, और बड़े वाले भैया पीछे ही पीछे, और छुटकू सा है ना वो बच्चा, उसको आगे आगे बिठा दे, छुटकू सा ये वाला बच्चा। बेटा कौन से स्टैंडर्ड में पढ़ते हो, सेकंड या थर्ड में? नहीं सर अभी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में पढ़ता हूँ। क्या मजाक कर रहा है, किसके साथ आया? नहीं सर आया नहीं, मैं पढ़ता हूँ इस क्लास में। ऐसा होता है ना कई बार छुटकू से बच्चे होते हैं, उनको आगे आगे बिठा देते हैं। तो एक हाइट के बेसिस पे भी आपका स्पेक्ट्रम डिसाइड होगा, आपके अल्फा वेट के बेसिस पे आपका एक स्पेक्ट्रम डिसाइड होगा, एक व्यवस्था होगी, एक अरेंजमेंट होगा, ठीक है। तो उसी प्रकार यहाँ पे दो कॉन्सेप्ट है। एक आपका कॉन्सेप्ट है वेवलेंथ का, यानी तरंग दैर्ध्य का, और एक कॉन्सेप्ट है फ्रीक्वेंसी, यानी आवृत्ति का। तो फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ, इन दोनों का जो कॉन्सेप्ट है उसके बेसिस पे, इनके इंक्रीजिंग या इनके डिक्रीजिंग ऑर्डर के बेसिस पे स्पेक्ट्रम बनाया गया है, एक व्यवस्था बनाई गई है। डेफिनेशन को पढ़ो और फिर स्पेक्ट्रम की ओर प्रस्थान करेंगे। जरा देखिए, विद्युत चुंबकीय तरंगों की सभी frequency, all frequency, all wavelength की क्रमिक व्यवस्था को विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम, क्रमिक व्यवस्था, एक अरेंजमेंट, एक निश्चित व्यवस्था, एक ऑर्डर वाला रेंज है, जिसमें एक अरेंजमेंट आपको दिया जाए, एक व्यवस्था आपको दी जाए, उसके बारे में बात करें, ठीक है। चले बेटा, ठीक है, चलो बहुत अच्छे, आगे बढ़े बेटा, स्टार्ट करें स्पेक्ट्रम को ऑर्डर रेंज में, शाबाश। चलो बेटा ध्यान दीजिएगा बेटा, एक स्पेक्ट्रम तैयार करके लेके आया हूं, ठीक है, और इस स्पेक्ट्रम में मैंने कुछ चीजें चेंजेज की है। लास्ट टाइम क्या मैंने फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ को मिस कर दिया था, लेकिन एक सवाल वेवलेंथ का आ गया, दिल को टच कर गया। टच करने का मतलब हुआ कहीं ना कहीं वो बात फील होगी, तो उसी दिन डिसाइड कर लिया इस बार बच्चे को ये सवाल कराऊंगा, और आज वो दिन है, स्पेक्ट्रम का सवाल लेके आ गए बेटा।
और इसमें फ्रिक्वेंसी भी होगा और वेवलेंथ भी होगा, ठीक है। तो जरा मेरा इस स्पेक्ट्रम का एक मकसद है और उसका मुझे एग्रीमेंट प्रत्येक बच्चा दिल पे हाथ रख के देगा। क्या आप मेरे साथ इस स्पेक्ट्रम को आने वाले 20 से 25 मिनट में याद करने वाले हैं? मैंने टाइम बढ़ा दिया है क्योंकि स्पेक्ट्रम बड़ा है, स्पेक्ट्रम बड़ा है, एक एक चीज याद कराऊंगा। क्या आप मेरे साथ आने वाले 20 से 25 मिनट में इस स्पेक्ट्रम को छीलने के लिए, इसका बैंड बजाने के लिए तैयार हैं? रफ कॉपी उठा लो, पेपर पेन निकाल लो, जो पूछूं वह है आपका जवाब। हो सके तो कमेंट में, नहीं तो कम से कम कॉपी में तो लिखना ही है, और एक बार नहीं दो तीन बार लिखना है। यही चीज हम आज ट्राई करेंगे कि इसको कैसे याद किया जाए। वो मैं आप पे नहीं छोड़ूंगा, भरोसा है मुझे, लेकिन नहीं याद करवा के छोड़ूंगा। जरा ध्यान दीजिए। सबसे पहले यहां पे अपन रेडिएशन के बारे में बात करेंगे, कौन सी तरंगे, कौन सी किरणें, इसकी खोज किसने की, डिस्कवरी किसने की, इसको कैसे प्रोड्यूस किया जा सकता है, इसे कैसे उत्पन्न किया जा सकता है। हिंदी इंग्लिश वाला बच्चा कमेंट मत करना, है ना, हिंदी इंग्लिश वाला बच्चा कमेंट मत करना, क्योंकि इसमें ऐसा हिंदी इंग्लिश वाला कुछ है नहीं, और अगर कोई स्टेप है तो वो मैं आपको बोल के बता दूंगा, टेंशन मत लेना। उसके बाद में वेवलेंथ का रेंज, उसके बाद में फ्रिक्वेंसी का रेंज, और उसके बाद में उसके एप्लीकेशन यानी उपयोग, अनुप्रयोग, जो भी आप बोलो, एप्लीकेशन यानी अनुप्रयोग कहां कहां हो सकते हैं। सबसे पहले gamma ray, gamma ray, gamma, गुरुजी गामा का कॉन्सेप्ट समझ में आया मुझे, कहां से? अरे आज पढ़ के आया हूं मैं न्यूक्लियर फिजिक्स। मैंने कहा क्यों गुरुजी चार बजे टेस्ट नहीं आज, न्यूक्लियर फिजिक्स का पढ़ के आया हूं, और उसमें गामा भी था, और मुझे याद आया गामा से बेचारे के पास चार्ज नहीं था, चार्ज नहीं है गामा के पास, मतलब आवेश नहीं है, चार्ज लेस है। गामा, गामा किरणें, इसकी खोज, क्योंकि नाभिक का विखंडन madam Curie, Becquerel, madam Curie, Becquerel, Henry, ये बहुत सारे लोगों को इसका क्रेडिट दिया जाता है। क्या सर हमें खोज भी पूछ सकता है, डिस्कवरी किसने की ये पूछ सकता है? भाई मैं कहूं पॉइंट वन परसेंट, मेरी बात को गौर से सुनना सर, डिस्कवरी क्या हमें पूछ सकता है? मैं कहूं पॉइंट वन परसेंट, बहुत ही कम चांस है, लेकिन अपन एक दो बार इनको बोल लेंगे तो कहीं ना कहीं अगर बाई the way आई जाए तो आंख बंद करके हिट कर देंगे, कॉन्सेप्ट को उड़ा देंगे बढ़िया लेवल से। तो लॉजिक क्या है, जो गामा रे है उसका डिस्कवरी किया गया हेनरी ने, बेकुरल, मैडम क्यूरी, क्यूरी दंपति तो आपको पता ही है, हस्बैंड वाइफ ने मिलकर हाथ गल गए थे उनके, लेकिन खोज कर दी थी। तो गामा रे, गामा किरणों के बारे में अब ये खोज हुई कैसे?
अरे रेडियो एक्टिविटी, न्यूक्लियर फिजिक्स, जैसे ही मैडम क्यूरी आए तो समझ जाना रेडियो एक्टिविटी है, नाभिक का विखंडन है, नाभिक टूट चुका है, नाभिक बिखेर चुका है। And due to decay of radioactive nucleus, नाभिक के विखंडन से, नाभिक के विखंडन से। ठीक है बच्चा, जो आपको कोई चीज समझ नहीं आएगी उसको मैं लिख दूंगा। नाभिक का विखंडन, नाभिक के विखंडन से, नाभिक के टूटने से, alpha decay, beta decay, alpha beta decay के बाद में नाभिक को बहुत सारा गैस बन गया, बहुत सारा गैस बन गया, तो उस गैस को शांत करने के लिए गामा के रूप में क्या निकाल दी, बहुत सारी एनर्जी निकाल दी, ऊर्जा निकाल दी। तो ये कौन सा कॉन्सेप्ट आया, डिकाई कॉन्सेप्ट आया, विखंडन वाला कॉन्सेप्ट आया। तो ये तो याद रखना, ये बहुत अच्छा सवाल है, ये इंपॉर्टेंट है बेटा, ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखनी होगी। कौन से वाली बात मैं जो बता रहा हूं कि गामा रे है वो किसकी वजह से जनरेट होती है, किसकी वजह से उत्पन्न होती है, नाभिक के विखंडन की वजह से, है ना, नाभिक का टूटना। गौर से देखो, 10 की घात माइनस चौदह मीटर से 10 की घात माइनस का 10 मीटर। एक बार बेटा मैं यहां लिखता हूं, माइनस चौदह मीटर टू 10 की घात माइनस का 10 मीटर। एक बात ईमानदारी से बताना, माइनस चौदह से माइनस दस मीटर गुरुजी रट्टा मारना थोड़ा सा मुश्किल है। मैं इसका जुगाड़ आपको भी बताऊंगा कंपैरिजन में। थोड़ा सा रुक जाओ, थोड़ा आगे आ जाओ। Three into ten to the power twenty two minus का hertz to three into ten to the power eighteen hertz plus में है। गौर से देखना बेटा, अभी कंपैरिजन स्टार्ट नहीं हुआ है, अभी मैं इसको कंपेयर करूंगा ना तब देखना। तो थोड़ी देर होल्ड पे रखो, इसका अभी इलाज बढ़िया लेवल से करेंगे, लेवल से लपेटेंगे, आराम से लपेटेंगे, बस थोड़ा विश्वास रखना मेरे ऊपर। लेकिन याद करवा के 20 से 25 मिनट, 20 से 25 मिनट में याद करना, रिमेंबर करना, इसको अभी को अभी लर्न करना है, याद करना है, ठीक है बेटा। चलो जी, इसका अनुप्रयोग क्या है, इसका एप्लीकेशन क्या है, अनुप्रयोग, अनुप्रयोग एप्लीकेशन, इसका यूज क्या है। नाभिक का विखंडन कर दिया जी, लाओ अभी देखते हैं इसमें क्या है। जैसे कोई हथियार है आपके पास, जैसे ये चार्जर मैंने निकाला, ऑपरेशन करना है, कैसे करना है इसका ऑपरेशन करो भाई, चीर फाड़ करनी है, चीर फाड़ करके क्या देखेंगे इसमें, इसमें देखेंगे इसमें स्ट्रक्चर में क्या क्या चीजें लगाई है। काफी तोड़ फोड़ की होगी आपने भी बचपन में, अभी तो बड़े हो गए, तो ये कैसे लगता है, कहाँ डायोड कहाँ ट्रांजिस्टर है इसमें, वही चीजें चेक करेंगे। यानी नाभिक का विखंडन किया, नाभिक के टुकड़े टुकड़े कर दिए। जब नाभिक टूट चुका है तो क्या करेंगे, उसका स्ट्रक्चर का स्टडी कर लेंगे, यानी न्यूक्लियर स्ट्रक्चर का स्टडी, यानी नाभिकीय संरचना का अध्ययन, नाभिकीय संरचना, संरचना का अध्ययन, अध्ययन स्टडी कर रहे हैं न्यूक्लियर स्ट्रक्चर का। याद कर लेना बेटा, मैं बेसिक मेरी लैंग्वेज तो आपने देख ली होगी कितनी खतरनाक है। मेडिकल ट्रीटमेंट में जो गामा किरणें हैं उनका मेडिकल में यूज होता है, लेकिन मेडिकल में कैसे यूज होता है? डॉक्टर नहीं करना अपने को, डॉक्टर नहीं बनना, डॉक्टर नहीं चाहिए। मेडिकल ट्रीटमेंट इसका किया जाता है, यानी चिकित्सा क्षेत्र में इसका प्रयोग होता है। क्या लिख सकते हैं आप यहाँ पे? चिकित्सा, चिकित्सा क्षेत्र में, मेडिकल लाइन में, मेडिकल फील्ड में आपका इसका यूज होता है। तो सर एक बार गामा को मेरे साथ रिपीट करो सारे बच्चे, याद करना बेटा, फिर बता रहा हूं, ये इससे सवाल फंसा देंगे, दो दो सवाल फंसा देंगे बहुत अच्छे अच्छे से पूरे चैप्टर में से, लेकिन दो सवाल जो फंसा रहे हैं कम्युनिकेशन और Electro-Magnetic Wave के, वो दो सवाल कभी एक साथ आ गए तो कम्युनिकेशन और Electro-Magnetic Wave के दो सवाल बनते हैं, और वो दो सवाल इस स्ट्रक्चर, इससे स्पेक्ट्रम से आ गए तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, याद करना है। तो बेटा गामा रे की खोज है बेकुरल, हेनरू, अरे हेनरू क्या रे, हेनरी आपका है क्यूरी, मैडम क्यूरी, क्यूरी दंपति है ना, वो आ गए। अच्छा इसका, इसको जनरेट कहां से किया? नाभिक का विखंडन करके, नाभिक के टुकड़े टुकड़े करके, नाभिक का विखंडन करके। इसको एक बार होल्ड पे रखो, कहां यूज करेंगे? टुकड़े टुकड़े करने के बाद में उसका स्टडी करेंगे, अध्ययन करेंगे और मेडिकल में उसका यूज करेंगे। ये उपयोग भी बहुत इंपॉर्टेंट है और ये चीज मैंने आपको बताई थी। एक्सरे, और गुरुजी हाथ में मेरे बहुत बड़ा पेन है, मेरे हाथ की आप नसें देख रहे होंगे, मैं आपको कैसे दिखाऊं, शायद दिख जाएगा आपको, ऐसे दिखाऊं तो दिख जाएगा क्या? यहाँ पे जो ऊपर वाली बीच वाली जो मिडिल वाली दो नस दिख रहे हैं ना आपको, ये वाली, इसमें बहुत भयंकर लेवल पे पेन चल रहा है, ठीक है। ये वाली जो नीली नीली आपको नस दिख रही है ना, ये वाली बीच वाली नस जो ऊपर उठी हुई नजर आ रही है, इसमें कुछ मतलब थोड़ा स्ट्रेच आ गया था कुछ वेट उठाते टाइम पे, तो इस वजह से इसमें पेन है हल्का हल्का। अब मैं डॉक्टर को जाके ये बोलूं कि भाई इसका चेक करो कि टूट तो नहीं गया है, कहीं फिंगर निकल तो नहीं गया, मेरे पहले ही फिंगर बहुत टेढ़ी है क्योंकि क्रिकेट बहुत खेला हमने बचपन में, तो बॉल इधर आके गिरेगी तो फिर इसका बैंड है, देखो आप इसमें, इसमें भी बैंड है, आप देखो कितना ज्यादा बैंड है इस फिंगर में, दिख रहा है आपको। तो मैं डॉक्टर को जाके बोलूं भाई ये कहीं निकल तो नहीं गया, इसका जुगाड़ है, जरा चेक कर भाई, तो वो क्या करेगा, वो हाथ देगा मशीन में और एक्सरा करेगा। एक्सरा, हो हो हो, आहा, मेडिकल लाइन में इसका यूज, कहीं हड्डी निकल तो नहीं गई है, चेक कर लो, एक्सरा करो उसका, और एक्सरा करने के बाद में पता करो कहीं मामला लपेट तो नहीं गया है, यानी कहीं टूट तो नहीं गया है। एक्सरा यानी एक्स रे, मैं इसको याद करने का तरीका क्या बताऊं बेटा, एक्सरा, एक्सरा कर लो, एक्सरा करवा लो। और पता है एक्सरा, रा फॉर रोंजन, एक्स रा, रा फॉर रोंजन, रोंजन नाम के वैज्ञानिक ने इसकी खोज की थी, रोंजन। मैंने ऐसे ट्रिक बनाई थी, रा फॉर रोंजन। कौन? रोंजन नाम का वैज्ञानिक है। अब कोई नोजल आ जाएगा, आगे पाइप आ जाएगा, फिर तुम देख लो। एक्स रा, रा फॉर रोंजन, एक्सरा करा लो, रोंजन नाम के वैज्ञानिक ने एक्सरा दिया साहब। अच्छा, एक्स किरणें कब निकलती है? ओ भाई, स्कूल में दस पांच लपेट दिए मैडम ने, गुरुजी ने, आपको होमवर्क पूरा नहीं था, और भाई बैग लिया, छुट्टी हुई और घर पे यूं मुंह फुला के जा रहे हो, यूं पूरे के पूरे जोश में, और सीधा अपने रूम में जाके बैग फेंका, जूते उतारे, जूते इधर फेंके, जुराब उधर फेंके, और मुंह फुला के बैठे ऐसे। अब छोटा वाला भाई ने आके थोड़ी सी आपको उंगली कर दी, है, थोड़ी सी आपको उंगली कर दी, गुदगुदी कर दी, और भाई साहब भरा हुआ था बढ़िया टोटल एनर्जी के साथ में, और पांच चार चिपका दिए, और पांच दस न्यूटन के नहीं, दो सौ तीन सौ न्यूटन के, चार इधर छप गए, चार इधर छप गए। बात समझ रहे हो क्या हुआ? मतलब इतनी हाई एनर्जी के साथ में आके जाके जब टक्कर की इलेक्ट्रॉन ने, भाई साहब पता चल गया, मतलब इधर डीजे बजने लग गया दोनों साइड में, मतलब due to collision of high energy electron with heavy target. भाई साहब टारगेट पे जाके इलेक्ट्रॉन ने इतनी एनर्जी से गर्दा उड़ाया है, हिला दिया सिस्टम अगले का। छोटे भैया ने तो नहीं सोचा होगा कि आज बड़े वाले भैया इस तरीके से बारूद भरा लेके आए हैं। तो मतलब एनर्जी का इलेक्ट्रॉन जाके फर्राटेदार लेवल पे टक्कर करेगा और उसका तोड़ देगा, विखंडन कर देगा, फड़फड़ा जाएगा भाई साहब। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है एक्स किरणें कैसे, और इसीलिए ये खतरनाक होती है हमारी बॉडी के लिए। ज्यादा एक्सरा भी नहीं करवाना चाहिए। वो एक्सरा करने वाले कैसे करते हैं देखना जरा, जैसे ये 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 आपका वो है एक्सरा मशीन वाला, मतलब रूम है, तो जिस बंदे को लिटा देंगे है ना, और उसका एक्सरा करना होगा, लेकिन जो एक्सरा मशीन को चलाएगा वो क्या करता है, मैंने देखा है यहाँ लोकल में, सिटी में तो पता नहीं कैसे करते होंगे, वो एक बड़ा सा एक मतलब वायर रखते हैं और उस वायर का लास्ट स्विच कहाँ होता है, गेट के पास, तो वो बाहर जाता है, गेट को बंद करता है, स्विच को।
तो जब उसने ऐसा किया तो मैंने पूछा कि आप ऐसा क्यों कर रहे हैं? बोला हम अंदर नहीं रह सकते ना, हम दिन में अगर सौ एक्सरा करते हैं, कितने? सौ, और अगर हम अंदर रहेंगे तो सौ बार वो रेडिएशन हमें इफेक्ट करेगा। तो मैंने कहा एक्सरा करवाने वाला उसको तो तुम मार ही रहे हो। बोला उसको इफेक्ट करता है लेकिन वो तो एक ही बार कराएगा, रोज रोज थोड़ी कराएगा। हम तो दिन के सौ कर रहे हैं तो महीने के तीन हजार होते हैं, टाइम टाइम फीस हो जाएगा। इसीलिए ये सुरक्षा जरूरी है। या फिर आपको वो क्या बोलते हैं उसे, सूट पहनना पड़ेगा जो उसको डिटेक्ट कर दे, हटा दे। तो ये बहुत खतरनाक होती है बेटा। ये इसकी वेवलेंथ, ये फ्रीक्वेंसी है। मैं इनको होल्ड पे रख के यहां जाऊंगा। मेडिकल लाइन में इसका यूज एक्सरा से याद कर लो, एक्सरा से मेडिकल लाइन में इसका यूज याद कर लो बेटा। एक्सरा से रा फॉर रोंजन, एक्सरा, टूट फूट चेक कर लो, है कि नहीं है। Study of crystal structure, study of crystal structure. जब जाके चमाट पड़ेगा तो चार पांच इधर छप जाएगा, चार पांच इधर, और वो क्रिस्टल संरचना दिख जाएगी लाल लाल। भाई ये क्या है? बोला ये तो यार लग रहा है, ओ तेरा तो भाग्य बहुत गजब का है यार। बोला कैसे? बोला देख इधर देख, ये देख पूरी की पूरी लाइनें छपी पड़ी है। उसका स्ट्रक्चर का स्टडी कर लो, क्योंकि जब जाके उसने उस पर कोलिजन किया है हैवी एनर्जी के साथ में, फोड़ देगा उसको, तोड़ देगा, तो उसका स्टडी कर लेंगे। और ये देखिए बेटा, इंडस्ट्रियल रेडियोग्राफी, इंडस्ट्री में, उद्योगों में भी इसका प्रयोग होता है। लेकिन उद्योगों में प्रयोग का मतलब जैसे मान लो कोई लोहे का बड़ा सा रेलवे ट्रैक होता है, रेलवे ट्रैक, और भाई साहब ये रेलवे ट्रैक है, बोला यार ये ये कहीं टूट गया है। बोला कैसे? बोला एक्सरा कर ले, एक्सरा टूट फूट चेक कर ले। तो इंडस्ट्री में भी इस तरीके से बाकी जो दरारें होती है हल्की फुल्की, वो ऐसे पता नहीं चलता, उनको उस तरीके से पता कर सकते हैं। तो इंडस्ट्रियल एरिया में भी इसका यूज हो गया। तो बेटा एक्सरा रोंजन ने किया, ये इसका उत्पत्ति स्रोत, पूरी एनर्जी के साथ में जाके हिट करे इलेक्ट्रॉन तो एक्स किरणें बाहर निकलेगी। मेडिकल में यूज होगा, क्रिस्टल स्टडी करने में और इंडस्ट्री में, ठीक है। क्रिस्टल का संरचना मैं लिखूंगा यहाँ पे, लिखना पड़ेगा मुझे, तुम बहुत बदमाश हो, छोटी छोटी चीजें भी मुझे लिखनी पड़ेगी तो फिर तुम मुझे परेशान कर रहे हो। बेटा चिकित्सा क्षेत्र, ये तो तुम्हें लिख ही लेना। और क्रिस्टल संरचना का अध्ययन, मैं इसको थोड़ा लिख देता हूं, क्रिस्टल संरचना, क्रिस्टल संरचना का अध्ययन, ठीक है। ये लो, ये डॉक्टरी लिख दी है मैंने आगे। और ये उद्योगों, उद्योग क्षेत्र में, उद्योग क्षेत्र में है ना बेटा, किसी बच्चे को नहीं आ रहा हो तो बेटा लिख लेना। अब मुझे एक कंपैरिजन बताओ और ध्यान से समझना बेटा, याद भी करना, अभी रुक जाओ, याद भी करते जाना बेटा। जरा मुझे एक बार गौर करके बताना यार, दस की घात माइनस का चौदह से माइनस का दस, फिर ये माइनस बारह से माइनस नौ, क्या वेवलेंथ लग रहा है घट रहा है कि बढ़ रहा है? वेवलेंथ घट रहा है कि बढ़ रहा है? सोचो, वेवलेंथ बढ़ रहा है। मैंने कहा कैसे? गुरुजी पावर माइनस में कम हो रहा है, पावर माइनस में कम हो रहा है यानी वेवलेंथ बढ़ रहा है। अगर वेवलेंथ बढ़ रहा है तो फिर फ्रिक्वेंसी घट रहा है। चलो फ्रिक्वेंसी चेक करते हैं। माइनस का 22 से प्लस का 18, प्लस के 19 से प्लस का 17, यानी 18 से 17 पे आ गया, यानी घट रहा है। अच्छा अच्छा, जस्ट उल्टा, यानी गामा के लिए वेवलेंथ मैक्सिमम है और फ्रीक्वेंसी मिनिमम। ध्यान से समझना बेटा, ध्यान से समझना। क्लियर है बेटा? लॉजिक समझ में आया? पॉइंट समझ में आया? कॉन्सेप्ट समझ में आया? चलो जी, लेमडा बढ़ रहा है। अब सर इसको याद कैसे करें? क्या ये फिक्स है? नहीं बेटा, यही एक बड़ा रीजन है कि इनसे पर्टिकुलर किसी एक के लिए सवाल नहीं आता। एनसीईआरटी में माइनस बाईस की जगह माइनस बीस दिया हुआ है, किसी दूसरी बुक में है यहाँ पे 19 की जगह यहाँ पे 18 17 दिया हुआ है। तो ये चीजें वेरी करती रहती है। तो इनमें मैं केवल और केवल घटता और बढ़ता बताऊंगा आपको, क्योंकि उससे बनने वाला सवाल 99% बनेगा। वेवलेंथ वाला कौन सा सवाल है वो मैं आपको भी याद दिलाऊंगा पूरे कंपैरिजन के साथ में। 3 नंबर पे आओ बेटा, अल्ट्रावायलेट रेज यानी पराबैंगनी किरणें, पराबैंगनी, पराबैंगनी किरणें, पराबैंगनी किरणें, अल्ट्रावायलेट रेज। पराबैंगनी किरणों का वैज्ञानिक रिटर ने खोज किया था, लेकिन इतना ज्यादा कोई इसका हवा नहीं मिली, इसके नाम को ज्यादा कोई महत्व नहीं दिया गया था। ठीक है, यस सर। अगर मैं यहां पे लॉजिक करूं, जब मेरा डाउट समझना, अभी मैं इस डाउट को क्लियर करूंगा बहुत बड़े लेवल पे। यार 10 की घात 14 से प्लस के 14 हर्ट्ज, वेवलेंथ माइनस का 7, माइनस तीन पॉइंट आठ से माइनस का 7, ये 3.8 माइनस सात था और माइनस सात से 7.8। यार वेवलेंथ तो बढ़ रहा है, वेवलेंथ तो इधर बढ़ रहा है, कंफ्यूज कर दिया गुरुजी। 10 की घात 14 से 4 गुणा 10 की घात 14, यहां पे क्या था 17, यहां पे क्या था 18, यह 17 और ये आपका 14, 17 19 और ये आपका 14। आगे बढ़ाऊंगा, आगे देखो 14 11 9 और 10 की घात 9, ये 9 बड़ा है। मुझे एक बात बताओ, 7 नंबर पे आ गया, 9 बड़ा है, 9 बड़ा है या 10 की घात 18 बड़ा है?
आप मुझे बताइए, यानी वेवलेंथ इसको ये यहां पे सॉरी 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 माइनस नहीं करना, इसको प्लस करना, ठीक है। ये वेवलेंथ 18 10 की घात 18 या 22 जो भी है, और ये आपका कहां गया वो, ये रहा 10 की घात 9, यानी लगातार फ्रीक्वेंसी में कमी हो रही है। मैं एक कंपैरिजन दूंगा, लगातार फ्रीक्वेंसी घट रही है, यानी ये फ्रीक्वेंसी यहां पे जो फ्रीक्वेंसी है इसकी फ्रीक्वेंसी क्या हो रही है, मैक्सिमम है, क्योंकि लगातार डिक्रीज कर रही है, घटती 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 जाएगी। अच्छा, और इसमें इसकी वेवलेंथ इससे ज्यादा ये, फिर इससे ज्यादा ये, ये, फिर इससे ज्यादा ये, और फिर इससे ज्यादा ये, नहीं, ओहो, तो ये माइनस फिर प्लस, और ये तो प्लस में ही आ गया। यानी बेटा ये आपका वेवलेंथ यहाँ पे मिनिमम, यहाँ पे लेमडा आपका मिनिमम होगा, और फिर बढ़ते, देखो बढ़ रहा है ना, इसका ज्यादा, फिर उससे ज्यादा ये, फिर उससे ज्यादा ये, और फिर उससे ज्यादा ये, फिर उससे ज्यादा ये, और ये लास्ट में यहाँ पे लेमडा मैक्सिमम होगा। ऐसे लेमडा बढ़ते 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 यहाँ पे मैक्सिमम होगा। तुम अभी टेंशन मत लो, पहले मुझे इन दोनों का खेल बता दो, पहले मुझे इन दोनों का खेल बता दो, मैं आपको याद करवा दूंगा अभी का अभी कंपैरिजन करवा के। जल्दी बताओ। पहले मुझे एक बार ये चीज दो का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया तो मैं तीसरे पे चल रहा हूं, इसका एग्रीमेंट देना। एक बार इन दोनों को होल्ड पे रखना, मैं कंपैरिजन से याद कराऊंगा। पराबैंगनी वैज्ञानिक रिटर ने बेटा आयनाई, जो आपका आयनाइज्ड गैस होता है जिसमें आयनाइजेशन होता है, आयनन क्या बोलते हैं बेटा इसे, आयनन, आयनन, ठीक है। सन लैंप यानी सूर्य, लैंप, लैंप भी होता है ना जो अपन रोशनी करते हैं वो, स्पार्क, स्पार्क का मतलब समझते हो बेटा, स्पार्क, कभी लाइट में स्पार्किंग देखिए तुमने, आंखें चुंधिया जाएगी, अरे बम विस्फोट हो जाएगा आंखों के सामने अगर लाइट कहीं पर स्पार्क कर गया आपकी आंखों के सामने, इतनी खतरनाक होती है अल्ट्रावायलेट रेज, आंखें खोलना मुश्किल हो जाएगा तुम्हारा। मैं बताता हूं कैसे। आप मुझे एक बात बताओ, पराबैंगनी किरणें अपनी बॉडी के लिए खतरनाक है, कहां से आती है पराबैंगनी किरणें? सूर्य से। अपन एक ही चीज बात करते हैं, लेकिन आपने कभी वेल्डिंग करने वाली मशीन के बारे में सुना है, वो कितनी खतरनाक होती है? कभी आपने कभी लाइट अगर कहीं स्पार्क कर रहा हो और वहां से लाइट निकल रही हो, वो रोशनी जैसे वो फुर्र करके लाइट यूं करता रहता है ना स्पार्किंग, वहां से वहां से अल्ट्रावायलेट रेज यानी पराबैंगनी किरणें निकलती है। तो ये पराबैंगनी किरणों का उत्पत्ति स्रोत है, लेकिन ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है सूर्य, सन अंकल।
पराबैंगनी किरणों का उत्पत्ति स्रोत सन सूर्य, ये सवाल पेपर में बन सकता है। अल्ट्रावायलेट रेज यानी पराबैंगनी किरणों का उत्पत्ति स्रोत सन है, सूर्य है। ये वेवलेंथ यहाँ पे माइनस दस और यहाँ पे माइनस का सात है। ये तीन पॉइंट आठ से माइनस का सात, तीन पॉइंट आठ गुणा दस की घात माइनस सात, तीन पॉइंट आठ से तीन पॉइंट सात पॉइंट आठ गुणा दस की घात माइनस सात। तो बेटा एक बार इनको नहीं, मैं एक बार आपको जो वेवलेंथ वाला जो याद करने वाला मैटर है वो मैं आपको दूंगा। तीन गुणा दस की घात सत्रह से पांच गुणा दस की घात उन्नीस, फिर चौदह से चौदह, ये लगभग चौदह चौदह में फिक्स हो गया, लेकिन इनको याद करना बहुत मुश्किल होता है रेयर केस में। मैं आपको केवल और केवल जो वेवलेंथ याद कराऊंगा वह कौन सी थी, मैं जो पेपर में पूछी गई है वो, वो ये थी बेटा। कहाँ पे है माइक्रोवेव, रेडियो वेव, इंफ्रारेड, और वो आपका कहाँ गया, एक मिनट, हाँ विजिबल लाइट, ये वाला, ये मैं आपको याद कराऊंगा अभी, थोड़ी देर के लिए पेशेंस रखिए, अभी याद करवाता हूं। देखिए पहले इसका यूज याद कर लो एक बार, सभी बच्चे ईमानदारी से इसके उपयोग याद करो और ये यूजेज मुझे बताओ। क्या बेटा, पराबैंगनी जो किरणें आ रही है ये आपके फिंगरप्रिंट निकाल लो साहब। ओ इस बोतल से किस किस ने पानी पिया है, फिंगरप्रिंट निकालो। ओ एक तो rs sir है, अच्छा यार rs sir के अलावा तो और कोई लगा नहीं मुझे, देखो किस किस के फिंगरप्रिंट है। अच्छा यार ये तो और कोई नहीं है, फिंगरप्रिंट निकालो किससे, अल्ट्रावायलेट रेज से यानी पराबैंगनी किरणों से। तो ये देखो इसने डिटेक्ट करने के लिए क्या करने के लिए, राइटिंग और सिग्नेचर यानी फिंगरप्रिंट निकालने के लिए इसका यूज हो गया, याद रखना है आपको। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज बेटा, पराबैंगनी किरणों के द्वारा क्या करते हैं, जीवाणु बैक्टीरिया वगैरह पानी से क्या करते हैं, खत्म करते हैं, पानी को शुद्ध करने में। देखो इसने लिखा है यहाँ पे किसके लिए, वाटर के लिए, पानी को शुद्ध करने के लिए, बैक्टीरिया को खत्म कर देता है, पानी को शुद्ध करने के लिए, पानी को शुद्ध करने के लिए। इसको यहाँ पे लिख लेना बेटा, जगह नहीं है, मैंने साइड में लिख दिया है। बैक्टीरिया वगैरह खत्म करता है, ये बहुत खतरनाक होती है, तो ये बैक्टीरिया वगैरह को खत्म कर देगा पानी के अंदर ही, ठीक है। ये वाला थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रहता है इसका यूज, ये वाला यूज थोड़ा सा इसका इंपॉर्टेंट है जो आपको याद करना है। ये वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका पेपर में सवाल बनाया गया था, पूछा गया था। विजिबल लाइट, इसे कहते हैं बेटा दृश्य प्रकाश। क्या कहते हैं इसे, दृश्य प्रकाश, दृश्य प्रकाश, विजिबल लाइट, दृश्य प्रकाश। दृश्य प्रकाश की खोज किसने की, न्यूटन ने। दृश्य प्रकाश की खोज किसने की, न्यूटन ने। दृश्य प्रकाश की खोज किसने की, न्यूटन ने।
इसके उत्पत्ति स्रोत से कोई मतलब नहीं है, ये वस्तुओं से टकरा के आपको दिखाई देता है, तो उत्पत्ति स्रोत का कोई लॉजिक नहीं है। उत्पत्ति स्रोत से आगे चलेंगे बेटा, मैं आपको याद कराऊंगा इस सवाल को एक बार, मैं इस पे काम करूंगा। Three into ten to the power minus का seven to seven point eight into ten to the power minus का सेवन, याद करना बेटा। एक काम करो, ये यहाँ पे मैं लगभग पॉइंट हटा रहा हूँ, तीन पॉइंट आठ है, तो मैं इसको एक काम कर देता हूँ, सौ से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। सौ से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये हो जाएगा, सौ से मल्टीप्लाई मत करो, इसको दस से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये हो जाएगा अड़तीस गुणा दस की घात माइनस का आठ, तीन सौ अस्सी नैनो। सौ से ही गुणा करो इसको। एक बार मैं कुछ इसमें जो पेपर में आया था उस सवाल को बनाने की कोशिश कर रहा हूं, टेंशन मत लेना आप। तीन पॉइंट आठ गुणा सौ दस की घात माइनस का सात, अगर गुणा करोगे तो सौ का भाग भी लगेगा। सोल्व करना बेटा, ये हो जाएगा बेटा तीन सौ दशमलव से एक जीरो कट गया और एक जीरो लग गया, तीन सौ अस्सी, और ये सात माइनस का और सौ ऊपर आके माइनस का दो माइनस का नौ। क्या मैं इसको तीन सौ अस्सी नैनोमीटर लिख सकता हूं? अब किसी बच्चे को यहां से पेपर में सवाल बनाया था, तीन सौ अस्सी नैनोमीटर से सात सौ अस्सी नैनोमीटर, ये पेपर का सवाल था मेरे लाल। और इसीलिए मैंने इस सवाल को बापू बोला कि ऐसे पेपर में सवाल घुमा देगा। मैंने यहाँ पे आपको ये याद करवा दिया, लेकिन पेपर में इसको नैनोमीटर में कन्वर्ट कर दिया, इसीलिए मैं इस पे गुणा भाग कर रहा हूं, ठीक है, इसीलिए मैं आपको गुणा भाग कर रहा हूं। तीन सौ अस्सी नैनोमीटर से सात सौ अस्सी नैनोमीटर, ये रेंज थी वेवलेंथ की विजिबल लाइट के लिए। ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, भूत आया? हेलो हेलो, कोई है? हेलो कोई है? ये जूम कभी होता ही नहीं यार, जूम कैसे हो गया रे? हैं, कोई है? कोई है जो मुझे सुन रहा है? ये बेटा तीन सौ अस्सी नैनोमीटर से सात सौ अस्सी नैनोमीटर वाला कॉन्सेप्ट बेटा वेवलेंथ का बहुत इंपॉर्टेंट है पेपर के लिए। और ये आपकी फ्रिक्वेंसी है दस की घात चौदह, दस की घात चौदह, आठ से चार वाला कोई बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है, बहुत बड़ा कोई वेवलेंथ वाला सवाल जो था पेपर में आया था वो मैंने आपको याद करवा दिया है। तीन सौ अस्सी से सात सौ अस्सी, ज्यादा टेंशन मत लेना, हर एक सवाल नहीं बनेगा कि ये जैसे पूछ ले, ये फिक्स सवाल था इस तरीके से इस वैल्यू में, इसलिए चलो कोई बात नहीं है बेटा। अपन प्रकाश का क्या करते हैं, प्रकाश को खाते हैं। अरे प्रकाश को खाते हैं क्या?
प्रकाश को खाते हैं क्या? नहीं, मतलब वस्तु देखने में उसका प्रयोग करते हैं, ऑब्जेक्ट को देखने में, और मोलिकुलर स्टडी में, यानी जो मोलिकुलर है उनका अध्ययन करने के लिए, स्ट्रक्चर का स्टडी करने के लिए, अध्ययन करने के लिए। तो ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, उपयोग वगैरह ये जनरल है। इसमें एक ही सवाल था इंपॉर्टेंट और वो था इसका वेवलेंथ, जो मैंने आपको याद करवा दिया है 380 से, ये मैंने 780 नहीं लिखा, सात, सात, अठहत्तर ही लिखा है, 780 करो यहाँ पे, ठीक है। मैं लिखना भूल गया हूँ, 780 बोल रहा हूँ लेकिन लिखा केवल 78 ही है, ठीक है। चलो कोई बात नहीं है, आगे बढ़ते हैं। मुझे लग रहा है इसमें भी कुछ पंगा आया है, कहाँ क्यों आगे नहीं जा रहा भाई, तूने मना क्यों किया है, तेरे को कछु प्रॉब्लम है, है? और सेल वेल इसके कहाँ पे है? एक मिनट, मुझे लग रहा है बेटा ये बीमार हो गया है, खांसी जुकाम, सर्दी जुकाम, पता नहीं क्या हुआ यार इसको। अभी मेरे से निकलेगा भी नहीं, निकल गया। एक मिनट, शायद सर्दी जुकाम वाले भैया हैं। एक सेकंड, एक सेकंड, ये क्या बीच में यार, मेरी ही क्लास में होना होता है। अभी भी नहीं हो रहा ये तो तुम तो गया बेटा, तुम तो गए। अभी स्लाइड आगे पीछे क्यों नहीं हो रही? ये क्या भूत भाग रहा है इसमें, चल तो सही रहा, इससे स्लाइड आगे जा रही है तो तेरे को क्या दर्द हो रहा है भाई, सिर दुख रहा है तेरा? ये भाई साहब थोड़ी देर के लिए बीमार हो गया, सेल चेंज कर लिए तो भी है, इससे तो हो रहा है, चलो भाई इससे काम चला लेंगे, अपना क्या है, इसको क्या दिक्कत हुआ यार, दिल नहीं मानता है, बुढ़ापा आ गया इसके। चलो कोई बात नहीं, 5 नंबर पे आते हैं। और 5 नंबर पे अपने पेन कौन सा लिया हुआ है, हम्म, हम्म, रेड कलर पेन चल रहा है ना, हाँ चलो 5 नंबर इंफ्रारेड। बेटा इसे हिंदी में क्या कहते हैं, अवरक्त किरणें। कौन सी किरणें बेटा, अवरक्त किरणें। और ओ भाई साहब विलियम हर्शेल, वैसे अवरक्त किरणें आपने कभी देखी है, इंफ्रारेड कभी देखी है? मैं आपको एग्जांपल दूं इसका, कभी देखा आपने इंफ्रारेड? बताऊं आपको एग्जांपल दूं मैं? लोहार को देखा है, लोहार को जो लोहा गर्म करके दे दनादन दे दनादन उस पर चोट मार के आकार बदल देता है, वो डायलॉग याद है? 2.5 किलो का हाथ पड़ता है तो उठता नहीं है, उठ जाता है, वो वाली बात।
लोहार जब लोहे को गर्म करके बाहर निकालता तो उसे तीव्र रेड कलर की किरणें निकलती हुई दिखती है आपको। थोड़ी देर बाद में वो डार्क हो जाता, काला हो जाता है, लेकिन जब वो उस भट्टी से निकालता है ना, बिल्कुल लाल लाल, क्या मस्त चिकना चिकना नजर आता है ना, वही। और वही वहां से जो किरणें निकल रही है वो होती है इंफ्रारेड। तो इसकी तो कोई जरूरत नहीं है क्योंकि इससे कोई सवाल नहीं बनने वाला, इतना इंपॉर्टेंस नहीं है, लेकिन इसका उत्पत्ति स्रोत इंपॉर्टेंट है। देखो, हाँ हाँ, उच्च ताप पर उत्पत्ति स्रोत, उच्च ताप पर ये उत्पन्न होगा, हाई टेम्परेचर पे ये उत्पन्न हो जाएगा, हाई टेम्परेचर पे इसकी उत्पत्ति हो जाएगी। ये फ्रीक्वेंसी जनरल मैंने वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी जनरली यहाँ पे लिखी है, लेकिन मैं इस पे ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दूंगा। जिसका मुझे इंपॉर्टेंस देना था वो मैं दे चुका हूँ, वो पीछे मैं आपको समझा चुका हूँ। ठीक है बेटा। अच्छा, आप मुझे बताओ, लोहार अपने, लोहार अपने उस सिस्टम का यूज क्या करने में, कुछ ऑब्जेक्ट, बर्तन वगैरह बनाने में, कुछ डिवाइस वगैरह तैयार करने में, औजार वगैरह जो भी है, तो उसका यूज कहाँ हो रहा है? इंडस्ट्री एरिया में। उसका उपयोग कहाँ हो रहा है? मेडिकल लाइन में, उद्योगों में भी उसका प्रयोग कर सकते हैं, कुछ चीजें इन्वेंशन करने में, बनाने में। ठीक है। एस्ट्रो एंड ये क्या बोलते हैं, एस्ट्रोनॉमी, अंतरिक्ष के लिए स्टडी करने में कि क्या चल रहा है वहां पे, ठीक है, उसको कैसे वहां पे मतलब हाई टेम्परेचर में वो चीजें देखने को मिल रही है। उसके बाद में देखिए यूज फॉर फॉग और फोटोग्राफी, वो नहीं होता, अरे धुआं चल रहा रे, फॉग, फॉग वाली जो लाइट होती है उसको ऑन करो। फॉग वाली लाइट अलग होती है गाड़ी में, देखा कभी आपने? वो लाइट ऑन करते जो आगे की फॉग होती है ना, वो फुर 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 बहुत इजीली हटाई जा सकती है। लेकिन अगर गाड़ी को स्लो चलाएं तो बहुत ज़्यादा तेज चलाओगे तो वह भी नहीं हटा पाएगी। लेकिन उसका यूज़ कहाँ पे किया जाता है बेटा? इंडस्ट्री में, मेडिकल लाइन में, ये हो गया फॉग में, फोटोग्राफी में। फोटोग्राफी में रोशनी करके फोटो लेते हैं ना, उस तरीके से, वो नहीं होती रेड कलर वाली रोशनी वैसे। और यहाँ पे अगर अपन यहाँ पे देखते हैं molecular structure, including molecular structure, molecular structure यानी मॉलिक्यूल का स्ट्रक्चर का स्टडी करने में। सर ये इतने सारे यूज हमें याद नहीं रहेंगे तो क्या करें बेटा, जनरल यूज याद कर लो। उद्योगों में, उद्योगों में, मेडिकल लाइन में ज्यादा है ना, ये फोग यानी जिसे अपन बोलते हैं धुंध, इसको मैं हिंदी में यहाँ लिख देता हूँ, फोग का मतलब है धुंध को रिमूव करने में, और धुंध को रिमूव करने में, कहाँ चला गया ये, पीछे आ गया क्या, अच्छा, धुंध को रिमूव करने में और फोटोग्राफी में। ये नीचे वाला मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर है, आप इसको, इस, मतलब, स्किप कर सकते हैं, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस यहाँ पे नहीं रखेगा। ये है टॉप।
माइक्रोवेव क्या इंपॉर्टेंस रखेगा इसको समझना जरा। माइक्रोवेव हर्ट्ज ने इसने एक खोज की, चलो कोई दिक्कत नहीं है। और ये एक है क्लास्ट्रॉन ट्यूब, क्लास्ट्रॉन ऐसे, क्लास्ट्रॉन ट्यूब, ट्यूब, ठीक है, ट्यूब कैसे लिखेंगे इसको, ट्यूब ऐसे करके शायद ऐसे लिखेंगे इसको, ट्यूब है ना, क्लास्ट्रॉन ट्यूब। इसमें इसका उत्पत्ति किया जाता है, उत्पत्ति स्रोत इसका क्लास्ट्रॉन ट्यूब है। ये इसका वेवलेंथ फ्रीक्वेंसी ज्यादा मैं इस पर फोकस नहीं करूंगा। सबसे इंपॉर्टेंट, मैंने इसको टॉप क्यों बोला, ये सवाल बापू लेवल पे रडार सिस्टम में, रडार सिस्टम में इसका यूज होता है। रडार सिस्टम में, टेलीकम्युनिकेशन में, संचार तंत्र में, टेलीकम्युनिकेशन में इसका यूज होता है। ये दोनों बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये दोनों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। रडार सिस्टम पेपर में डायरेक्ट छपा मिलेगा, टेलीकम्युनिकेशन डायरेक्ट छपा हुआ मिलेगा, टेलीकम्युनिकेशन है, यहाँ पे रेडियो कम्युनिकेशन है। ये दोनों सवाल डायरेक्ट छपे मिलेंगे आपको पेपर में। सवाल बनता है, आपको याद रखना है, तैयार रखना है, गड़बड़ नहीं करना है, ठीक है, यस सर, ठीक है, यस सर, ओके, हाँ चलो, तो ये हो गया analysis of fine detail of molecular structure. फिर से बता रहा हूं, ये भी मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर के लिए था और ये भी मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर के लिए था, तो ये बहुत ज्यादा बड़े लेवल पे ये अपना इंपॉर्टेंस नहीं रखता है मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर के लिए। किसके लिए? मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर के लिए। तो ये आपका पॉइंट नंबर सिक्स हो गया। पॉइंट नंबर सेवन क्या है आपका? Radio wave, radio wave, radio तरंगे, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। लास्ट के दोनों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मारे को नहीं है, मैं एक छोटे बच्चे को पूछूं, पिताजी बेटा तेरी पिटाई करते हैं? ना जी ना, ना अंकल ना, मारे को नहीं। मैंने कहा मारते होंगे ना, वो तो पांच दस न्यूटन से पुचकाते हैं ऐसे। हाँ मेरा बेटा, हाँ मेरा लाला, मारे को नहीं। किससे? रेडियो से। रेडियो से कौन मारेगा? मार्कोनी। अरे गुरुजी रेडियो संचार तंत्र, रेडियो से याद आया, रेडियो की खोज किसने की? मार्कोनी, मार्कोनी ने की। तो वही मार्कोनी रेडियो वेव के लिए, और उसी से रेडियो बनाया था उसने। जी हाँ, रेडियो की खोज मार्कोनी ने कर दी। वैसे ये मार्कोनी है बेटा, मैं शॉर्ट में बोल रहा हूँ मार्कोनी, और इसको मैं मारवाड़ी में बोलूं मारे कोनी, मारे मारे मार मारे। अब मारे कैसे लिखेंगे यार, मुझे मारवाड़ी ज्यादा वो लिखना नहीं आती। मारे कोनी, मारे कोनी, चोट नहीं मारे, प्यार करे हैं, बढ़िया बेटा, लाड करे बेटी का। रेडियो कम्युनिकेशन किससे बेटा? रेडियो कम्युनिकेशन में, और आपका इसका यूज होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। राडार और टेलीकम्युनिकेशन में माइक्रोवेव और रेडियो वेव आपका रेडियो कम्युनिकेशन, इनका कोई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है।
अब मुझे दो सवाल बता दो आप इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट सवाल अगर मैं यहां पे बताऊं बेटा, फ्रीक्वेंसी मिनिमम, आवृत्ति न्यूनतम किसकी है, न्यूनतम आवृत्ति किसकी है, न्यूनतम आवृत्ति किसकी है। मुझे चार पांच सवाल करूंगा, उनके जवाब देना बेटा। चार पांच सवाल करूंगा जो पेपर में डायरेक्ट छपेंगे, वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी वाले। मिनिमम फ्रीक्वेंसी किसकी होगी, रेडियो वेव। फ्रीक्वेंसी मिनिमम है, वेवलेंथ मैक्सिमम है। क्या आपको इस चीज को मैं यहां लिख सकता हूं बेटा, यहां लिख सकता हूं मैं, यहां पे लेमडा मैक्सिमम होगा लेकिन फ्रीक्वेंसी मिनिमम होगा, फ्रीक्वेंसी मिनिमम होगा, लेमडा मैक्सिमम होगा, वेवलेंथ मैक्सिमम होगा लेकिन फ्रीक्वेंसी मिनिमम होगा। ये बात आपको समझनी होगी। इसका उल्टा अगर मैं यहाँ पे करता हूँ बेटा, एक बहुत यहाँ पे लेमडा मैक्सिमम है, अगर लेमडा मैक्सिमम है बेटा तो यहाँ पे लेमडा मिनिमम होगा, यहाँ पे लेमडा मिनिमम होगा। इसका लेमडा मिनिमम बेटा गामा के लिए तो फ्रीक्वेंसी मैक्सिमम होगा। ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। ये चार सवाल बेटा दिल दिमाग गुर्दे मतलब गुर्दे फेफड़े में इसको स्कैन कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। ओके चलो आगे बढ़ते हैं। फिर आज रिमोट ने तो धोखा दे दिया भाई इसने, है ना, स्लाइडर ने तो धोखा दे दिया बीच में, काम ही नहीं कर रहा। अब देखो बेटा, अब मैं एक बात बोलूंगा, इस स्पेक्ट्रम को बेटा एक बार लिख के याद करना, पूरा स्पेक्ट्रम आपको लिख के याद करना है तभी मजा आएगा, लिख के याद करोगे तो ही वो चीजें आपकी क्लियर होगी। अब मैं आगे बढ़ता हूं थोड़ा सा, कुछ बेसिक चीजें जिनसे सवाल पेपर में डायरेक्ट बने हैं बेटा। एनवायरमेंट है, एटमॉस्फेयर ऑफ अर्थ, पृथ्वी का वायुमंडल, पृथ्वी के चारों ओर गैसीय आवरण होता है जिसे अपन वायुमंडल कहते हैं। ज्यादा टेंशन मत लेना, वायुमंडल जिसमें 78% नाइट्रोजन, 21% ऑक्सीजन और अल्प मात्रा में CO2 गैस है ना, हीलियम है, है ना, ये चीजें। तो ये आपका अल्प मात्रा में होता है, तो इनका कोई बहुत बड़ा सवाल नहीं है, टेंशन मत लो। मैं सवाल की ओर बढ़ता हूं, मेन मुद्दे पे आता हूं। यहां से देखिए, क्षोभ मंडल, क्षोभ मंडल, क्षोभ मंडल का सवाल मैं आपको कम्युनिकेशन में भी कराऊंगा। कल नया टॉपिक स्टार्ट करूंगा ना, कम्युनिकेशन, संचार तंत्र, उसको भी मैं डिटेल करूंगा इस बार। लास्ट टाइम मैंने उसको शॉर्ट कर दिया था, लेकिन इस बार उसको भी मैं डिटेल करूंगा। हो सकता है उसकी दो क्लास हो, हो सकता है क्या लगभग चांस है कि दो ही क्लास होगी, एक क्लास में नहीं हो पाएगा वो। तो क्षोभ मंडल क्या है, इसमें जो टेम्परेचर है, इस क्षेत्र में जो तापक्रम है, ऊंचाई के साथ साथ में टेम्परेचर घटता है।
क्षोभ मंडल में ताप हाइट के साथ साथ घटता है, हाइट बढ़ने पे टेम्परेचर घटेगा क्षोभ मंडल में। बस केवल टेम्परेचर का, ये नहीं, ना ना ना, ये मजाक है, ये मजाक किया था हमने, ये नहीं, ये याद नहीं करना, ये याद नहीं करना है आपको, इस पे काम नहीं करना, इस पे वर्क नहीं करना आपको, ठीक है। चलो उसके बाद में देखिए समताप मंडल आपका, समताप मंडल का तापक्रम 220 से 200 केल्विन तक परिवर्तित होता है। वैसे देखो समताप मंडल का टेम्परेचर बहुत हाई होता है, 220 केल्विन से 200 केल्विन तक चेंज होता है, लेकिन टेम्परेचर वेरी करता है, लेकिन टेम्परेचर बहुत ज्यादा हाई होता है। क्या सर ये सवाल बन सकता है? कोई खास सवाल नहीं है, खास सवाल की बात अभी करूंगा, जहां से सवाल पेपर में बनेंगे, पूछे गए हैं। मध्य मंडल में ताप 80 केल्विन तक गिर जाएगा, ताप और कम हो जाएगा मध्य मंडल में। चलो इसको स्किप करते हैं। अब देखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट चीज, आयन मंडल में क्या होता है। आयन मंडल में क्या होता है? आयन मंडल में आयनन होता है। बस एक सवाल तो ये, आयन मंडल में जो है पार्टिकल है उनका आयनन किया जाएगा, जिसके बारे में अपन यहाँ पे बात कर रहे हैं, जिसके बारे में अपन डिस्कस कर रहे हैं, जो पॉइंट आपका लॉजिक जो आप समझ रहे हैं, जिसको क्लियर करना हम चाहते हैं। बहुत बढ़िया सवाल आपका यहाँ पे बनता है। मैं बार बार इसको उठा रहा हूं और ये चल नहीं रहा, ठीक है। तो केवल और केवल इसमें आयनन का ध्यान रखना है, आयन मंडल में आयनन होता है। ये सवाल आपका पेपर का है बेटा, शायद हो सकता है आपको ऑलरेडी पता हो तो मुझे अलग से बताने की जरूरत नहीं है बेटा, सबको याद होना चाहिए क्या कि जो ओजोन लेयर है, जो ओजोन परत है, वो अल्ट्रावायलेट रेज यानी पराबैंगनी किरणों का अवशोषण करती है। ये पेपर में ऑलरेडी कई बार रिपीट हो चुका है, पेपर में कई बार पूछा जा चुका है। ये बात आपको समझना होगा जिस पे हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। अल्ट्रावायलेट रेज यानी पराबैंगनी किरणें का अवशोषण करता है कौन? ओजोन लेयर यानी ओजोन परत, जिस पे आपको समझना होगा, जिस पे आपको काम करना होगा। बड़ा बेसिक सा लॉजिक है, बड़ा बेसिक सा सवाल है, बेहतरीन कॉन्सेप्ट है, बेहतरीन कॉन्सेप्ट है जहां पर आपको काम करना होगा। आयन मंडल रेडियो तरंगों के प्रसारण में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। आयन मंडल यानी जहां पे आयनन होता है, लेकिन सवाल ये नहीं है आयन मंडल से कौन सी तरंगों का रिफ्लेक्शन होता है, ये सवाल है बापू।
आयन मंडल कौन सी तरंगों को वापस रिफ्लेक्ट करता है? आयन मंडल है वो कौन सी तरंगों को वापस रिफ्लेक्ट करता है? और वो है रेडियो वेव, और उसका प्रयोग होता है रेडियो कम्युनिकेशन में। किसमें होता है बेटा? रेडियो कम्युनिकेशन में इसका प्रयोग किया जाता है आयन मंडल का। ये बात आपको यहाँ पे समझनी चाहिए, ये बात आपको यहाँ पे क्लियर करनी होगी। क्या आयन मंडल है वो रेडियो वेव, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। पहले बता देता हूं, पेपर में पूछा गया सवाल आपका। आयन मंडल है वह रेडियो वेव का क्या करता है? ट्रांसमिशन करता है, उसका प्रसारण करता है, जिसके बारे में अपने यहाँ पे बात कर रहे हैं। ये सवाल पेपर में, ये सवाल जो बने हैं ना वही मैं लेके आया हूं, फालतू चीज कुछ भी नहीं है। ग्रीन हाउस इफेक्ट है, ग्रीन हाउस इफेक्ट के लिए कौन सी गैसें रेस्पॉन्सिबल है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस। ये जो पृथ्वी पे पॉल्यूशन बढ़ रहा है उसकी वजह से ग्रीन हाउस इफेक्ट बढ़ रहा है, ताप बढ़ रहा है, पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ रहा है, इसी वजह से, पॉल्यूशन की वजह से। क्यों? क्योंकि वहां पे ग्रीन हाउस इफेक्ट बन रहा है। CO2 और अन्य गैसें अवरक्त विकिरणों को परावर्तन द्वारा पृथ्वी तल को गर्म कर देती है, पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ा देती है। और पृथ्वी का ये जो टेम्परेचर बढ़ाने का कॉन्सेप्ट है इसे ही ग्रीन हाउस इफेक्ट कहते हैं, इसे ही ग्रीन हाउस प्रभाव कहते हैं। चलिए, ये दो सवाल थे पेपर के, बहुत बेहतरीन सवाल है। ये वाला सवाल पेपर में पूछा जा चुका है, ये वाला सवाल पेपर में पूछा जा चुका है, और ये सवाल आपको याद करना है। अब बता दूं बेटा, एक बात का प्रॉमिस करना, आज चार बजे वाले क्लास में, आज चार बजे वाले क्लास में एटॉमिक फिजिक्स और न्यूक्लियर फिजिक्स मेरे शेयर कमेंट में एग्रीमेंट कर दो एक बार, सभी बच्चे ध्यान से, ठीक है। क्या एटॉमिक फिजिक्स और न्यूक्लियर फिजिक्स पढ़ के आएंगे? ईमानदारी के साथ में बताओ, एटॉमिक फिजिक्स और न्यूक्लियर फिजिक्स पढ़ के आएंगे, ये बात हमें एक बार एग्री कर दें और उसका पहला पार्ट करेंगे और लेक्चर नंबर टेन होगा। सभी बच्चे ईमानदारी से, क्योंकि गर्दा उड़ेगा। एटॉमिक फिजिक्स और न्यूक्लियर फिजिक्स का एक एक कॉन्सेप्ट आपको क्लियर करवा दिया जाएगा। कल यहाँ पे नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे अपन, आपका कम्युनिकेशन, ठीक है। ये जो क्लास आपकी मैं अभी ले रहा हूं, इस क्लास के कंप्लीट नोट्स अवेलेबल होते हैं बेटा My Rising India Application पे। आप इसको Play Store पे जाइए, इंस्टॉल करिए, ओपन करिए। अभी कुछ आपके डीएनएस में कुछ अपडेट चल रहा है, तो कुछ बच्चे मतलब चार से पाँच परसेंट बच्चे जिनका एप्लीकेशन इंस्टॉल है, लगभग सत्तर हज़ार बच्चों में से उनको कुछ इश्यू आ रहा है, तो मैं उसके लिए माफ़ी चाहूँगा बेटा। कुछ अपडेट जा रहे हैं, काम चल रहा है बैकएंड में, तो आपका जो इश्यू है हम समझ रहे हैं आपकी प्रॉब्लम, तो बेटा थोड़ा सा वेट करिए, थोड़ा सा पेशेंस रखिए आप, है ना, सॉर्ट आउट हो जाएगी प्रॉब्लम। हमारी पूरी टीम उस पर लगी हुई है, कल मतलब परसों शाम से लेकर अभी तक जैसे ही सॉर्ट आउट होगा हम आपको मैसेज डाल देंगे। तो आप इंस्टॉल करिए, ओपन करिए। उसके बाद में जैसे ही आप अर्जुन बैच पे आते हैं तो आपको एक बेसिक चार्ज पे करना होता है। अभी मैं एक बच्चे का कमेंट देख रहा था, वो बच्चा कह रहा था सर इसको फ्री कर दीजिए। बेटा बिल्कुल फ्री कर देंगे, लेकिन ये जो जहां पे हम ये डाटा रखते हैं, अभी लगभग अट्ठारह सौ, अट्ठारह सौ प्लस टेस्ट सीरीज, PDFs और नोट्स, Live Test, टोटल सब मिला के अट्ठारह सौ फाइल अर्जुन बैच में अपलोड हो चुकी है अब तक। तो जो सर्वर है बेटा वो अपना मामा जी नहीं लगते हैं, वो अपने से एक बेसिक चार्ज लेता है डाटा को वहां पे स्टोर रखने का। जैसे बैंक में अपन गोल्ड रखते हैं तो वो भी अपने से चार्ज रखता है उसको सिक्योर करने का, राइट। तो एक बेसिक चार्ज है, शायद आपको इसका वैल्यू समझ में आ रहा होगा, और फिर भी अगर आपको इसको वैल्यू समझ नहीं आ रहा तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप नोट्स लिखिए, लेकिन जिस दिन आपको अपने टाइम की वैल्यू समझ में आएगी उस दिन इसकी वैल्यू समझ में आएगी, ठीक है बेटा, उस दिन ये चीज समझ में आएगी। ये वाली जो कॉस्ट है ना उसकी वैल्यू एक घंटे की टेन पैसे पर आवर के हिसाब से चार्ज होता है, दस पैसे एक घंटे की ये कीमत है आपके, एक घंटा अगर आप एक क्लास को नोट्स लिखते हो तो। लेकिन बेटा वही होता ना कि मतलब जब कुछ आप अच्छा करने जा रहे होते हैं तो बहुत सारे बच्चों को उससे इश्यू हो जाता है, प्रॉब्लम हो जाता है, ठीक है। तो बेटा कोई बात नहीं है, अगर आप मैनेज नहीं कर पा रहे आप यहाँ क्लास करिए, क्लास में कोई इश्यू नहीं है, आप नोट्स लिख लीजिए क्लास के दौरान या बाद में लिख लीजिए, जैसा आपको लगे, जिससे आप अच्छे से तैयारी कर सकते हैं, जैसा आपको लगे वैसा आप उचित कर सकते हैं। ये कुछ पेमेंट मेथड है और यहाँ पे आपको क्लासेज मिलेगी, उनके complete practice, concept, video solution, SSC GD का अलग कोर्स चल रहा है, एनडीए क्रैश कोर्स अलग चल रहा है, टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज आपकी अलग चल रही है, वो सारी अवेलेबल होगी आपको वहां पे, ठीक है। फिर भी आपका कोई डाउट बचता है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं बेटा, आप हमें इस नंबर पे कमेंट कर सकते हैं, ये आप कमेंट क्या कॉल कर सकते हैं अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, इस नंबर पे आप मेरे से बात कर सकते हैं। और ये कोई भी अगर आपको डाउट बचता है तो आप कमेंट बॉक्स में अपना डाउट छोड़ सकते हैं बेटा, ठीक है। चलिए, thank you so much, love you all, bye bye, जय हिंद। मेरे जस्ट बाद में करंट अफेयर की क्लास है सभी एग्जाम्स के लिए, चाहे वो AIRFORCE हो, चाहे navy हो, चाहे एनडीए हो, चाहे SSC-GD हो, तो जो भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं वो सभी बच्चे क्लास में पहुंचेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।